ये कहानी है पच्चाल साल की एक चलाक औरत की जो अपने ही बेटे को अपनी राती रंगीन बनाने के लिए मच्पूर करती है गाइस मैं हमेशा कोशिश करती हूँ कि मैं आपके लिए एक अच्छी से अच्छी मुवी टून कर ला पाऊँ अगर मैं इस काम में थोड़ी सी भी सफल हूँ तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक शेर जरूर करना तो चलो कहानी सुनाती हूँ कहानी शिरू हुई डेन्मार्क सिटी के लस्करीन एरिया के जंगलों से चहां एक फैमली पीटर, एनी और उनकी तो ट्विन्स बीटियां रहती थी पीटर परफेशनल एक टॉप ग्लास सरजन था और वहीं एनी एक लॉयर थी जो स्पेशली माइनर्स के लिए फाइट करती थी और अपने इस काम के लिए वो सिटी में काफी फेमस थी उपर से इतनी पॉफेक्ट दिखने वाले इस फैमली में एनी खुद को बहुत अकेला समझती थी तब हम चार्ली को देखते हैं जो एनी की बेजान जिन्दगी में रंग भरने आ चुका था चार्ली की आने से एनी की दोनों बेटियां उसे वेलकम गिफ्ट में कीचेन देती हैं जो कि शायद चार्ली को पसंद नहीं आया क्योंकि अगले दिन वो कीचेन एनी को घर के बाहर मिला पर एनी यहाँ सोचती है कि शायद ये गलती से गिर गया होगा तो वो उसे वापिस करने चार्ली के रूम में जाती है जहां उसे एक 18 प्लस बुक मिलती है तो एनी चार्ली से पूछती है क्या मैं जान सकती है तुम इससे क्या पढ़ रहे हो जिनमें वो कीचेन भी शामिल था पर अगले ही दिन लॉंडरी करते हुए एनी को वो कीचेन चारली की पैंड से मिलता है जो इसका मतलब था वो चोरी चारली ने की है चारली शुरू से ही निटोरियस टाइप का लड़का था तो एनी को उसी सुधारने का इससे अच्छा मौ इसके लिए चारली मान जाता है और अगले ही दिन पिक्निक में वो अपनी दोनों भेनों के साथ बहुत इंचॉय करता है एनी यह सब देखकर बहुत खुश थी क्योंकि अब उनके बीच की दुरियां खतम हो जाएंगी उसी शाम चारली अपनी गर्फरंट को एना से मिलव पर वही एनाः कर बुक पढ रही थी जिससे बुलानी के लिए चारली आता है लिए आज तक लेक में ना जाने वाली और चारली के बोलते ही तुरंट लेखंव में चली जाती है दिनाजिप को जीना हैं कि तबहें चारणी को सिपके गर्फरिंड का मैसिज आता है जिस पर चारणी वहाँ से जाने लग्ता है या एना से किस कर देती है याका यह बह़ीवियर चारणी के लिए थोड़ा सा वेड़ था पर वो इसे mada love समझकर वहाँ से चला जाता है लेकिन mother love वाली लाइन तो एना कपकी क्रॉस कर चुकी थी क्योंकि घर में खेलने वाला एक मामूली सा गेम हाइडेंसी में चार्ली का टच भी एना को रोमैंस से भरपूर लगता है क्योंकि अब दो वह अपने रूम से निकल कर सीधा चार्ली के रूम में चली गई जो देखकर चार्ल में भी एना के साथ हो कर लेता है और यहीं से इनका इक रिष्टा शुरू हो जाता है क्योंकि यह जंगल में हभर में कहीं भी शुरू हो जाते 끝as the story को करे चाहिए था मतलब कि वो भी एक माइनर था खैर चारली सारी बाती रिकॉर्ड करकर उस टेप रिकॉर्डर को रख देता है उसी शाम चारली की दोनों बेहनों की बर्दे पार्टी थी तोसमें कई लोग शामिल हुए थे और इसी सेलिब्रेशन में एना और चारली रोमेंस के क कुछ पल गुजार रहे थे कि तभी उन्हें एना के बहन देख लेती है जो एना से कहती है तुम पागल हो क्या वो तुम्हारा बेटा है एना इन सबसे बहुत डर गई थी कि जैसे उसकी बहन ने देख लिया अगर किसी और ने देख लिया तो उसकी इज़त की धच्चिया उड़ जाएंगी इसी चेकर में वो चार्ली से दूरियां बना लेती है जो कि चार्ली को थोड़ा भी अच्छा नहीं लगता और वो पागलों की तरह एक पेड़ पर चड़कर उसके सारे फल नीचे फिकने लग जाता है वहां पर सिच्वेशन काफी ऑकवर्ड हो गया था जिस पे सब लोग चार्ली को छोड़कर चले जाते हैं तो वो उसी लस्क करीन जंगल में चला जाता है जहां उसे मनाने एनी जाती है और उसी समझा कर वापिस ले आती है जहां पीटर डिसाइड करता है कि वो चार्ली के साथ कुछ टाइम स्पेंट करेगा जिसके लिए द जन चल जाता है जब पीटर और चार्ली जंगल से वापिस आती हैं तो पीटर का बेहिवियर कुछ बदला-बदला सा था जो देखते ही एनी समझ गई थी कि चार्ली ने उसे सब कुछ बता दिया है जिस पें वो पीटर को अंदाज में हूब नहीं आभी के अभी इस घर को चोड़ कर चली जाती हूं जिस पे पीटर एकदम गंफ्यूज हो गया था कि वो किसकी साइड ले इसमें एनी अपने लॉयर वाले अंदास में हुकम का इका फेकती है और वो चारली से कहती है कुछ दिनों पहले जो चोरी हुई थी वो चारली ने की है जो सुनते ही पीटर ए एनी से माफी मागने को कहता है पर चारली ने कोई गलती नहीं की थी इसलिए वो एनी के मूपर थूकर वहां से चला जाता है अब इतना सब होने के बाद पीटर डिसाइड करता है कि वो चारली को बोर्डिंग में डाल देगा और अगली ही सुबह से छोड़ने के लिए चल और मैंने सारे सबूतों को भी मिटा दिया है जिस पर निराश चारली शांग को अपने डैट पीटर के पास जाता है पर एनी उसे वहां से भी भगा देती है चारली चारों और से एकदम अकेला पड़ गया था तो फिर से उसी जंगल में चला जाता है जहां ठंड और से दूर हो जाती आज वो लोग आस्ट्रेलिया चारली की मॉम के पास जा रहे थे जहां दोनों बैने और पीटर चारली को खोने के गम में खोए हुए थे वहीं एना के चहरे पर कोई दुख नहीं था और मुवी यहीं पर एंड हो जाता है आपको यह कहानी कैसी लगे कमें करकर जरूर बताना थैंक यू फो वाचिंग